बिहार में कोरोना तेजी से पांव पसार रहा है और हर दिन राज्य में संक्रमण नई ऊंचाइयों को छू रहा है। इस कड़ी में मंगलवार को राज्य में पहली बार दस हज़ार से ज़्यादा नए केस सामने आए हैं। पटना में संक्रमण का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि अब पटना के aiims में Corona बम फूटा है। aiims में तीन सौ चौरासी डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ कोरोना संक्रमित हो चुके हैं। इस बारे में patna Aiims के मेडिकल सुपरिटेंडेंट ने जानकारी देते हुए बताया कि अस्पताल में अब तक तीन सौ चौरासी डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं। इधर कोरोना के लगातार बढ़ते मामलों के बीच बिहार पंचायत चुनाव टाल दिए गए हैं। अप्रैल के अंत में चुनाव को लेकर अधिसूचना जारी होनी थी, लेकिन अब इसे टाल दिया गया है। महामारी को देखते हुए राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव टाल दिए हैं और पंद्रह दिनों के बाद फिर से स्थिति की समीक्षा की जाएगी और निर्णय लिया जाएगा। राज्य में रिकॉर्ड तोड़ नई संख्या। इससे पहले बिहार के स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक राज्य में मंगलवार को बीते 24 घंटों में दस हज़ार चार सौ पचपन कोरोना संक्रमित आए थे। इस दौरान इक्यावन मरीजों की जान भी गई है, यानी कि हर घंटे में दो मरीजों की कोरोना से मौत हुई है। राज्य में नए मरीज तेजी से बढ़ते जा रहे हैं और ठीक होने वाले मरीजों का दर कम होते जा रहा है। राज्य में रिकवरी रेट में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। बिहार में अब तक कोरोना के तीन लाख बयालीस हज़ार उनसठ मामले सामने आ चुके हैं, जबकि एक हज़ार आठ सौ इकतालीस मरीजों की जान जा चुकी है। फिलहाल मंगलवार को छप्पन हज़ार तीन सौ चौवन कोरोना मरीजों का इलाज हो रहा है, यानी एक ही दिन में एक्टिव केसेस में करीब सात हज़ार का इजाफा हुआ है। इस बीच राजधानी पटना के अस्पतालों में मांग के अनुरूप पच्चीस प्रतिशत ही ऑक्सीजन की सप्लाई हो पा रही है। ऑक्सीजन नहीं मिलने के कारण कोरोना संक्रमित मरीज के जीवन पर खतरा मंडरा रहा है। खैर, इस वीडियो के जरिए हम भी लोगों से अपील करना चाहते हैं कि कोरोना के स्थिति को देखते हुए सजग रहें और सचेत रहें। बाकी इस खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इसके साथ ही कोरोना से जुड़े और भी अपडेट्स को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर ये वीडियो आप हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और फॉलो करें।